हेलो दोस्तों, मेरा नाम है PIYUSH GUPTA और मैंने NEET 2021 में 616 मार्क्स स्कोर किए और मेरी रैंक ऑल इंडिया रैंक रही बारह हज़ार सात सौ। तो आज मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर और क्या और अपनी जो स्ट्रेटजी और टिप्स रही वो इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप करे देखते रहना और, और जो मेरे बायो, बायो में और केमिस्ट्री में और फिजिक्स में क्या स्टडीज़ रही इंडिविजुअल वो आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बायोलॉजी की, क्योंकि बायोलॉजी हमारे NEET के बच्चों को, NEET के स्टूडेंट को सबसे ईजी लगती है और हैवी है। इसका 50% पोर्शन हमारे NEET में आता है, आ, मतलब 50% NEET का जो पोर्शन होता है वो बायोलॉजी होता है। आ, तो सबसे पहले बायोलॉजी की बात कर लेते हैं। तो बायोलॉजी के लिए सबसे जो बेसिक चीज़ है और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है बायोलॉजी की N C E R T. N C E R T biology की, आ, अब बायोलॉजी की एन सी ई आर टी जो है वो 16 लाख बच्चों के पास होती है, ठीक है ना। अब हमें जो 30,000 बच्चे जो होते हैं, जो सिलेक्टेड होते हैं बच्चे, तो वो बायोलॉजी को किस अलग तरीके से देखते हैं वो आपको बताऊंगा इसमें। तो ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो पहले आ, क्या करते हैं, बायोलॉजी जो होती है सबसे पहले क्या करिए आप बायोलॉजी को पहले रीड कीजिए। मेरा जो मैंने मेरा तरीका था, क्या मेरा तरीका था, मैं बायोलॉजी को पहले फर्स्ट टाइम रीड किया, किसी चैप्टर को, एक पर्टिकुलर चैप्टर को रीड किया, ठीक है। फर्स्ट टाइम मैं कोई भी अंडरलाइन नहीं करता था, ना कोई मैं हाईलाइट किया। मेरे को 50 टू 60% बायोलॉजी में ओवरव्यू समझ में आ गया कि बायोलॉजी इस चैप्टर के अंदर क्या क्या चीज़ है। जो बिगनर्स हैं उनके लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये समझ में आ गया कि 50 टू 60% इस बायो इस चैप्टर में क्या क्या है। सेकंड टाइम आप क्या करो कि बायोलॉजी एक हाईलाइटर लो, आ, या एक दो, दो हाईलाइटर ले लो, आ, ठीक है। और दो हाईलाइटर लो, एक ऐसा हाईलाइटर रखो कि जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के लिए रखो, रखो और एक ऐसा हाईलाइटर रखो जो एक कॉमन पॉइंट्स के लिए रखो। तो मैं क्या करता था कि फर्स्ट सेकंड टाइम में मैं क्या करता था, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट मेरे को पहले लगे थे उन पर हार्ड हाईलाइट तो करता ही करता था, साथ में जो मेरे को पढ़ते सेकंड टाइम पढ़ने पढ़ते समय जो पॉइंट हुए उनको भी हाईलाइट करते रहता। तो इससे क्या हुआ, आपकी एक हाईलाइटेड पोर्शन हो जाता है एन सी ई आर टी का, ठीक है। और जब आप ती, आप दो बार दो बार पढ़ ली, ठीक है। अब जो 30,000 बच्चों का जो वो होता है, आ, मतलब जो 99% जो बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, एक से दो बार पढ़ते हैं एन सी ई आर टी को और जनरली एक्स्ट्रा पे ज़्यादा फोकस करते हैं। पर जो सिलेक्टेड बच्चे होते हैं उनका बिल्कुल अपोजिट प्रोपोर्शन होता है, उनका 95% उनका एन सी ई आर टी फोकस होता है और 5% वो थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ लेते हैं क्योंकि उन्होंने बायोलॉजी एन सी ई आर टी बहुत काफ़ी बार पढ़ चुके हैं। तो 95% आपको बायोलॉजी एन सी ई आर टी पर फोकस रखना है। मैंने खुद बायोलॉजी की एन सी ई आर टी कम से कम 8 से 9 बार पढ़ी है। आ, तो मुझे ये बता सकता हूँ कि बायोलॉजी इस बार की जो बायोलॉजी थी 2021 की वो फुल एन सी ई आर टी से थी। पर आपको 5% एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा क्योंकि बायोलॉजी के कुछ कॉन्सेप्ट हैं, जेनेटिक्स के कुछ कॉन्सेप्ट हैं, वो आपको थोड़ा एक्स्ट्रा नॉलेज होगी तब वो एन सी ई आर टी की लाइनें समझ में आएंगी। क्योंकि एन सी ई आर टी की लाइनें अगर सभी पढ़ के समझ लेते तो सिलेक्शन काफ़ी होते। पर यही है कि तीस तीस हज़ार जो बच्चे वो करते हैं करते हैं कि वो 5% केवल फोकस रखते हैं एक्स्ट्रा पर, जिससे उनके बायोलॉजी के कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएँ। और जनरली बच्चे क्या करते हैं, वो एक्स्ट्रा एन सी ई आर टी इसलिए पढ़ते हैं जिससे वो एक्स्ट्रा क्लियर कर लें। पर एक्स्ट्रा क्लियर नहीं करना, आपको बायोलॉजी क्लियर करनी है तो बायोलॉजी पर मेन फोकस रखिए और एक्स्ट्रा को कम कर दीजिए। पहली बात हो गई, पहले आप एन सी ई आर टी की बायोलॉजी पढ़िए, ठीक है। दूसरी बात हम आ, करते हैं कि आप जब आपने बायोलॉजी पढ़ ली, थ्योरी पढ़ ली, आपकी थ्योरी एक बेस बन गया, फिर आप करिए क्वेश्चंस करिए। क्वेश्चन के लिए मैंने लगाई थी एन की फिंगर टिप्स जो मैंने मंगाई थी तो वो उसमें क्या है कि आपकी N C based question है, ठीक है? और हर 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 चैप्टर के उसमें शॉर्ट नोट्स भी हैं, ठीक है? वो काफ़ी हेल्प करे मेरे को। मैंने हर चैप्टर को पहले एम करने से पहले एक बार मैं थ्रू आउट करता था कि वो इसके नोट्स में क्या क्या दे रखा है, कुछ नए पॉइंट्स मिल जाते थे तो मैं जो एन की हा, जो हाफ़ मतलब जो खाली पोर्शन होता है उसमें लिख लिया करता था मैं। तो आ, मैं फिंगर टिप्स लगाता था। फिंगर टिप्स की खास बात है कि उसमें क्या है कि आपके टॉपिक वाइज क्वेश्चन मिलेंगे कि इस टॉपिक से कैसे क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं, इस टॉपिक से कैसे क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं। एक दो उसमें एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी होते हैं जो आपको एक्स्ट्रा नॉलेज होनी भी चाहिए थोड़ी बहुत, क्योंकि आप नीट के बच्चे हो, है ना। तो ये हो गया। अब उसके बाद क्या बोलते हैं, आप लगाइए पी वाई क्यू। उसके बाद आपने लगा लिए, जब आपने एन पढ़ ली, एन की बेसिक क्वेश्चन कर लिए, अब आप लगाइए P Y Q. P Y Q से आपको समझ में आएगा कि आप कैसे नीट के लिए बायोलॉजी को पढ़ोगे, ठीक है। आपने तीन चार दो तीन बार अभी बायोलॉजी पढ़ ली एन की, अब जब पी पी वाई क्यू लगाओगे तो अलग नजरिया हो जाएगा कि भाई इस लाइन का मतलब ये भी हो सकता था, ठीक है, इस लाइन का मतलब ये भी हो सकता था। मैंने कई बार मैंने जब मैंने एन पढ़ी बायोलॉजी की, मैंने आठ नौ बार पढ़ी, जब आठ नौ बार मेरे को अलग बायोलॉजी लगी, हर बार अलग लगी क्योंकि मैंने ये पढ़ी नहीं थी, मैंने ये वाली लाइन, इस लाइन में फोकस नहीं हो पाता है, क्योंकि लाइन क्योंकि बायोलॉजी में इतनी लाइन्स हैं कि आपको एक बार में, दो बार में, तीन बार में, चार बार में समझ नहीं सकते एक ही बार में, ठीक है ना। तो आपसे आठ से नौ बार उसको पढ़ना है, ठीक है। फिंगर टिप्स लगा लिया आपने, पी वाई क्यू लगा लिए, उसके बाद होता है आप टेस्ट दीजिए, ठीक है। टेस्ट दे दिया आपने, बायोलॉजी क्वेश्चन करें, आपको नंबर से फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए कि बायोलॉजी में आपके नंबर कितने आ रहे हैं, आपका मेन फोकस होना चाहिए आपका इंप्रूवमेंट होता रहे। अगर आपके आज 200 नंबर आ रहे हैं बायोलॉजी में, तो कल ढाई सौ नंबर, कल 210 आए, फिर ऐसे मतलब इंप्रूव करते रहें। तो मेरा क्या रहता था कि जब मैं बायोलॉजी का टेस्ट देता था तो बायोलॉजी के टेस्ट में जो भी मेरे क्वेश्चन गलत हुए, सबसे पहले देखता था टॉपिक कौन सा गलत हुआ, ठीक है। फिर जो टॉपिक गलत हो गया, फिर उसमें देखता था टॉपिक पढ़ लिया मैंने, समझ लिया, ठीक है, बुक से समझ में आता, बुक से समझ लिया, टीचर से समझ में आता, टीचर से समझो, वरना एक अच्छा जरिया है यूट्यूब से समझो, फ्री में समझाने वाले हैं, ठीक है। तो आपको वो कॉन्सेप्ट समझ लेना है। फिर उसके बाद जो तीन आंसर जो उसके गलत हैं वो उसको भी आपको पढ़ना है। अब जब आप एक क्वेश्चन कर लेते हो तो आपको चार टॉपिक क्लियर होते हैं। तो ये मेरा नज़रिया रहता था कि बायोलॉजी को क्वेश्चन अटैम्प्ट करने का। और जब मैं पी वाई क्यू करता था उसमें भी यही करता था कि मैं एक क्वेश्चन सही है तो तीन क्वेश्चन गलत क्यों है, उनके सही क्वेश्चन क्या बन सकते हैं। तो क्वेश्चन फ्रेमिंग एक बेस्ट की है आपको कॉन्सेप्ट की डीप नॉलेज के लिए। तो ये वाली बात है। और उसके बाद आप ऐसा मतलब आप एक फ्रेंड सर्कल बनाइए, ठीक है, जिससे आप बायो में डिस्कशन कर सको। बायो में डिस्कशन करने से क्या होता है, एक बायो एक खेल बन जाता है, ठीक है, क्योंकि बायोलॉजी में आसानी से हम कुछ भी याद कर सकते हैं। और अब जब मैं मेरा खुद का बता रहा हूँ कि मैं एक मेरा मैं और एक फ्रेंड था अतुल भारद्वाज, ठीक है, हम दोनों ने काफ़ी पूरी साल मोमेंटम बना रखा कि हम दोनों एक, एक दूसरे से रात में क्वेश्चनिंग करते थे बायोलॉजी के हर एक पर्टिकुलर चैप्टर के बारे में। तो उससे क्या होता है, आप एन की वो लाइन भी पढ़ने लगोगे जो आप पढ़ते नहीं थे अभी तक, क्योंकि आपको एक अच्छी लाइन पूछनी हो बंदे से जिससे उसको ना पता हो। तो ऐसे ऐसे एक इंटरेस्ट आने लगा बायोलॉजी में। और बायोलॉजी में एक हिडन लाइन्स है काफ़ी, वो भी हम पढ़ने लगे। इंट्रोडक्शन में जो जिन बच्चे नहीं पढ़ते, इंट्रोडक्शन जो चैप्टर का होता है है ना, वो और जो पीछे समरी होती है उनमें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, वो भी आपको पढ़ने हैं, ठीक है। तो कंटेंट तो सभी पढ़ते हैं, पर जो इंट्रोडक्शन होता है चैप्टर का और जो समरी होती है वो कोई नहीं पढ़ता, जनरली बच्चे नहीं पढ़ते, तो वो भी पढ़ना स्टार्ट करो तो बायोलॉजी में आपके काफ़ी मार्क्स इंप्रूव हो जाएंगे। फिर उसके बाद आपने ये कर लिया, अब बायोलॉजी खत्म होता है। अब मैं बात करता हूँ केमिस्ट्री की। तो केमिस्ट्री में हम जनरली ती, आ, का पार्ट तीन पार्ट होते हैं केमिस्ट्री के। तो सबसे पहले होता है इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक और फिजिकल। भाई इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक ये ईजीएस्ट पार्ट है इसके, ठीक है। इनऑर्गेनिक के लिए क्या है भाई, इनऑर्गेनिक में हम क्या करते हैं, इनऑर्गेनिक के लिए जो एनसीईआरटी से पढ़ना होता है, पहले तो हमें एनसीईआरटी से पढ़ना होता है, क्योंकि पूरा मतलब जो नीट होगा सिर्फ एनसीईआरटी से पूछेगा, इनऑर्गेनिक बाहर कभी जाएगी नहीं, ठीक है। अब आज के मतलब अब तो नहीं आ रही, अब तो सिर्फ एनसीईआरटी से फोकस है पूरा। तो सबसे पहले आपको एनसीईआरटी पढ़नी है, आप एक दो बार एनसीईआरटी पूरी पढ़िए, टीचर्स की नोट्स पढ़िए। फिर उसके बाद क्या कीजिए, आप एक दो बार पढ़ने के बाद, क्योंकि एनसीईआरटी से जो लाइक पी ब्लॉक, तो पी ब्लॉक भी चालीस पेजों का एक चैप्टर है, तो अगर आप बार बार पी चालीस पेज पढ़ोगे तो उसमें भी आप बोर हो जाओगे। तो आप क्या करो, शॉर्ट नोट्स बनाने लग जाओ। मेरे हर एक ग्रुप का हर एक, एक पेज हो जाता था। जब मैं फिफ्टीन ग्रुप पढ़ना तो एक पेज केवल पढ़ना है, सिक्सटीन ग्रुप पढ़ना है तो एक पेज पढ़ना है। तो जब आप एक एक पेज के लिए पढ़ोगे ना तो आपको एक इंटरेस्ट आने लगेगा, आपको एक अंदर से यार एक पेज पढ़ना है और मेरा ये रिवाइज हो जाएगा। क्योंकि क्या करते हैं, जो इनऑर्गेनिक होती है उसमें कुछ ही चीज़ होती है भूलने वाली, है ना, बाकी चीज़ तो हमें याद ही होती हैं, कुछ ही चीज़ें भूलने वाली होती हैं उनको ही हमें याद रिवाइज करना होता है बार बार। इसके चक्कर में जब हम नहीं करते शॉर्ट नोट्स तो हमें पूरा रिवाइज करना पड़ता है। तो ये आपको नहीं करनी गलती, आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं इनऑर्गेनिक के, और जो जो सिलेक्टेड बच्चे होते हैं वो बनाते भी हैं, ठीक है। और फिर मैं बात कर लेता हूँ ऑर्गेनिक की। ऑर्गेनिक जो है वो एनसीईआरटी से आती है, पर एनसीईआरटी से आती तो आ, सभी बच्चे अच्छे मार्क्स लेके आते हैं, पर जो कुछ कॉन्सेप्ट होते हैं वो आपको एक्स्ट्रा पढ़ने के बाद एनसीईआरटी समझ में आती है, वो वाली बात है। क्यों? क्योंकि सबको एनसीईआरटी समझ में नहीं आती ना। एनसीईआरटी में भी एक घुमी हुई लाइन है, घुमी हुई कॉन्सेप्ट है, उनको अगर आपको सॉल्व करना तो आपको थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ता है। तो जो बच्चे कहते हैं कि आपको ऑर्गेनिक एनसीईआरटी से हो जाएगा पूरा, तो ऐसा नहीं होता। आपको, आपको कुछ कॉन्सेप्ट सीखने होंगे, इलेक्ट्रोफाइल, न्यूक्लियोफाइल, है ना, काफ़ी चीज़ें आपको सीखनी होंगी और आपको आ, वो कॉन्सेप्ट भी सीखने पड़ेंगे जो एक्स्ट्रा जो है। ये नहीं कि एनसीईआरटी के भरोसे रहोगे तो आप वो पूरी एनसीईआरटी को नहीं पढ़ सकते, ठीक है ना। तो ऑर्गेनिक के लिए रहिए, और ऑर्गेनिक में क्वेश्चन प्रैक्टिस ज़्यादा ज़रूरी है, क्वेश्चन प्रैक्टिस ज़्यादा करिए, पी वाई क्यू लगाइए, ठीक है, एम सी क्यू लगाइए। और हमारा क्या होता था, हमारा एक ग्रुप था कोचिंग का, ठीक है, मोमेंटम का एक ग्रुप था, जिसमें बच्चे क्या करते थे, क्वेश्चन सेंड करते थे, आ, आ, मतलब वो अपनी प्रॉब्लम सॉल्व सेंड करते सभी। तो आ, मेरा क्या रहता था कि मुझे ये अंदर से था कि मैं इसका सबसे पहले रिप्लाई रिप्लाई करूँ, पर बेशक मैं नहीं दे पाता था, मेरे से पहले बच्चे रिप्लाई कर देते थे। एक्टिव ग्रुप था हमारा, ठीक है। तो आप, मेरी राय रहेगी कि एक ग्रुप आप, अगर आप जिस कोचिंग में है उसका एक ग्रुप ज्वाइन कीजिए, ठीक है ना। वहाँ पे या नहीं है तो आप अपना बनाइए ग्रुप, और वहाँ पे बच्चों से बोलिए कि आपने जो प्रॉब्लम्स हो वो सेंड करें, जिससे आप कई बच्चों की प्रॉब्लम जब सॉल्व करने लग जाओगे तो आपकी जो कॉन्सेप्ट पे पकड़ है वो अच्छी हो जाएगी। तो केमिस्ट्री में मेरे 165 मार्क्स थे, तो मेरा पूरा क्रेडिट इस ग्रुप को था, क्योंकि इस इस ग्रुप की वजह से आ, मेरे मार्क्स 165 आए और इस कोचिंग की वजह से भी 165 आए। आ, जो केमिस्ट्री में बेस्ट टीचर अभी हमारे इलाके में यमुना विहार और बचनपुरे में है अंशुल कृष्णा आत्रे सर। तो ये केमिस्ट्री के बेस्ट टीचर है और इनका ग्रुप बेस्ट था जिन्होंने आ, जिसकी वजह से मेरे 165 मार्क्स रहे केमिस्ट्री के अंदर। तो आप एक ग्रुप ज्वाइन कीजिए या अपना ग्रुप बनाइए जिसमें आप क्वेश्चन सॉल्व कर सको, ठीक है। लो, जब लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व करने लग जाओगे तो आप अंदर से एक बूस्ट मिलेगा आपको और कॉन्सेप्ट पकड़ भी अच्छी बन जाएगी। उसके बाद बात करते हैं फिजिकल की। और फिजिकल में आ, मैं क्या बताऊँ, फिजिकल जो होती है वो क्या है, आपको कॉन्सेप्ट लर्निंग करनी है, क्वेश्चंस लगाने हैं, सिंपल, आपको कुछ रटना नहीं है, कुछ रटना नहीं है। ये एक अच्छी बात है कि कुछ रटना नहीं पड़ेगा हमको। आ, सब पर प्रॉब्लम कहाँ आती है, बच्चे जनरली क्वेश्चन पे ज़्यादा जाते हैं कि पी वाई क्यू लगाने लग गए या कोई एम सी क्यू लगाने लग गए, टेस्ट लगाने लग गए, वो कॉन्सेप्ट लर्निंग पे फोकस नहीं करते पूरा। लाइक जब मैंने फर्स्ट ड्रॉप लिया था तो मेरा जो फोकस रहता था वो कॉन्सेप्ट, मतलब कॉन्सेप्ट तो मैं ज़्यादा नहीं करता था, मेरे जो एम सी क्यू लगाने में ज़्यादा मेरा फोकस रहता था। जो मेरा ड्रॉबैक रहा जिसकी वजह से मैं सिलेक्ट सिलेक्शन नहीं हुआ मेरा और मुझे सेकंड ड्रॉप लेना पड़ा। अगर आप ये गलती कर रहे हो तो आप ये गलती आज से करना छोड़ दो, अगर मेरी मानो तो, वरना आप बाद में मजबूर हो जाओगे और थोड़ा पछताओगे, ठीक है ना। तो वही कह रहा हूँ, तो पहले आप कॉन्सेप्ट बेसिक अपना जो है ना स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, उसके बाद तो आप एम सी क्यू दो सौ के पाँच सौ भी लगा लोगे, फिर आपको मज़ा भी आने लगेगा। पर कॉन्सेप्ट की आपकी पकड़ अगर अच्छी होगी तो आप अगर पकड़ पकड़ अच्छी होगी तो कॉन्सेप्ट मतलब क्वेश्चन काफ़ी लगा लोगे। अगर कॉन्सेप्ट पे पकड़ अच्छी नहीं है तो आपके पचास क्वेश्चन में दस क्वेश्चन भी नहीं लगेंगे और आप डीमोरलाइज हो जाओगे, डीमोटिवेट डीमोटिवेशन जो होता है वो आ जाएगा और आपकी जो प्रिपरेशन है वो ख़राब भी हो सकती है। तो कॉन्सेप्ट अच्छे बनाइए, तो टीचर अच्छे प्रीफर कीजिए, जैसे अंशुल सर, अंशुल कृष्णा सर हैं मोमेंटम पे, वो बेस्ट टीचर कहे जाते हैं हम केमिस्ट्री के फील्ड में। तो आप मोमेंटम ज्वाइन कर सकते हैं इसके लिए। मोमेंटम जाना केमिस्ट्री के लिए बहुत अच्छी केमिस्ट्री यहाँ की और आपकी भी केमिस्ट्री अच्छी बन जाएगी इनके साथ, तो आइएगा यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं फिजिक्स, फिजिकल हो गया, फिजिकल में कुछ नहीं है, आपको कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग कर लो, टीचर अच्छा पकड़ लो, कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद M C M C Q लगा लो। फिजिकल में और कुछ ज़्यादा करना ही नहीं होता आपको, ठीक है। अभी होते केमिस्ट्री की बात खत्म हो गई, हम बात करते हैं फिजिक्स की। फिजिक्स जो सबसे हॉरिबल सब्जेक्ट लगता है हमको, आ, हमें नीट वालों को, तो आ, मेरे को फर्स्ट ड्रॉप में लगा था, आ, मेरे को फिजिक्स नहीं हो रही थी मेरे ढंग से। पर फिजिक्स में गलती कहाँ कर रहा था मैं, यही गलती कर रहा था जो फिजिकल वाली, मैं कॉन्सेप्ट पे काम नहीं कर रहा था, मैं एम सी क्यू पे काम कर रहा था, मैं क्वेश्चन पे काम कर रहा था जो मेरे को नहीं करना था, ठीक है ना। तो ये अगर ये गलती अगर आप कर रहे हो ना तो अब इसे मत करना, पहले कॉन्सेप्ट पे काम करो। कॉन्सेप्ट पे काम करने के लिए आप तो या फिर सेल्फ तो नहीं होता यार, फिजिक्स का कॉन्सेप्ट अगर सेल्फ होता तो काफ़ी बच्चे क्रैक करते। जो फिजिक्स है ना, फिजिक्स आपको एक सिलेक्ट मतलब स्कोर जो रैंक होती है वो अच्छी करा देती है। तो फिजिक्स को आपको पहले कॉन्सेप्ट लर्निंग करनी है, इसके लिए आप मोमेंटम ज्वाइन कर सकते हो। मोमेंटम का जो मोमेंटम की फैकल्टी है वो काफ़ी अच्छी है फिजिक्स में भी, है ना। तो फिजिक्स अच्छे टीचर ज्वाइन कीजिए। और हमारा फिजिक्स का भी एक ग्रुप था जिसमें बच्चे फिजिक्स के क्वेश्चन सेंड करते थे और काफ़ी इंटेलिजेंट बच्चे और इंटेलिजेंट क्वेश्चन भी होते थे, ठीक है ना। कभी कभार तो जनरली मैं फंस जाता था कि कैसे करना है, कभी कभार गलत क्वेश्चन गलत आंसर दे देते थे जल्दी जल्दी में, तो आगे से सामने वाला बंदा बोलता है कि भाई इसका ये आंसर होने वाला है, तो खुद देखते थे यार हाँ इस कॉन्सेप्ट में मेरे ये वीक था और यही मेरा सही हो गया।
तो जब दूसरों की प्रॉब्लम सॉल्व करते जाते हो ना अपनी तो आपको एक अंदर से मज़ा आता है कि यार दूसरों की प्रॉब्लम सॉल्व करें तो अपनी प्रॉब्लम तो ऐसे सॉल्व कर लेंगे। तो ये वाला है तो ये आ, जो मोमेंटम का ये ग्रुप था फिजिक्स वाला है ना तो वो उसने काफ़ी हेल्प की मेरी फिजिक्स में इंप्रूवमेंट के लिए। तो thank you to these groups और थैंक यू टू मोमेंटम जिसने मेरे फिजिक्स में भी मार्क्स अच्छे बूस्टअप हुए मेरे। जब मैं लास्ट टाइम मैं मैं नीट से चार पाँच चार पाँच महीने चार महीने पहले ही मोमेंटम से जुड़ा था पर सबसे ज़्यादा जो इफेक्टिव टाइम था वो मेरा चार यही चार पाँच महीने थे क्योंकि आ, इससे मैं इंटरेक्ट कर पाता था काफ़ी बच्चों से जिससे मेरे को अपना आ, पता चला कि मेरे में कितना कैलिबर है ठीक है मेरे को कित, और कितना करना है। एक यहाँ पैमाना सेट हो गया था और थोड़ा मैं यहाँ पे था तब आ, चार पाँच महीने पहले तो मैं ना यहाँ तक यहाँ तक यहाँ तक तो पहुँच गया था नीट के टाइम तक आते आते। तो ये अपना पैमाना सेट करिए एक एक गोल सेट कीजिए ठीक है ना और उस गोल को अचीव करने के लिए पूरी ताकत लगाइए। तो मोमेंटम ने ये अचीव करने में पूरा मोमेंटम बनाए रखा मेरा भी ठीक है ना। तो मैं प्रेफर करूँगा मोमेंटम एक बार ज़रूर ज्वाइन करना ठीक है आपके मार्क्स बूस्ट बूस्ट होंगे। मोमेंटम की एक खास बात क्या है कि मोमेंटम हर एक बच्चे पे आ, मतलब इक्वल वो करता है फोकस। ये नहीं कि अगर दस बच्चे ये भाई टॉप बच्चे हैं इन पे काम करेंगे ये सिलेक्शन देंगे, उनका फोकस रखें कि अगर तीस बच्चे तो तीस पे काम करके तीस सिलेक्शन लेंगे हम, ठीक है ना। तो ये एक अच्छा पॉइंट है मोमेंटम का। तो आ, मुझे भी अच्छा लगा लाइक मैं सर से जुड़ा था तो मेरे को कोई ज़्यादा बातचीत नहीं थी, हम तो सब मैं, मैं सिर्फ अंशुल सर की वजह से मोमेंटम जुड़ा था, ठीक है ना। अंशुल सर का बिहेवियर एज अ फैकल्टी वो बेस्ट है, पर एज अ पर्सन वो बेस्टेस्ट है, ठीक है ना। तो वो आपको बड़े भाई की तरह ही गाइड करते हैं, एक टीचर की तरह नहीं, आपको बड़े भाई की तरह गाइड करते हैं। जब आप डिमोटिवेट होंगे तो आप एक एक मोटिवेशन स्पीकर बन जाते हैं फिर वो, ठीक है ना। आपको हर दिन डेली का मोटिवेशन मिलेगा आपको। वो खुद से कॉल करते थे मेरे को तो, अरे गुप्ता जी क्या है आपके मार्क्स अच्छे क्यों नहीं आ रहे, है ना। अगर मेरे कभी कभी मार्क्स अगर नहीं होते तो आ, कम होते तो अगर तुम्हें और करने हो, तुम्हें और करना है, अच्छा करना है, ठीक है ना, मुझे तो उम्मीद है पूरी तुमसे। भाई जब बंदा कोई ये बोलता है कि मुझे तुमसे उम्मीद है तो एक अंदर से मोटिवेशन होता है कि यार अब तो अच्छा करना है, अब तो दूसरे की उम्मीद भी है। तो ये एक अच्छा पॉइंट रहा मेरे साथ आ, कि मेरे को अंशुल सर मिले, ठीक है। और और फिजिक्स के लिए हो गया, फिजिक्स के लिए यही है कि आप कॉन्सेप्ट लर्निंग के लिए बेस्ट कॉन्सेप्ट, मतलब जो कॉन्सेप्ट लर्निंग है वो बेस्ट रखिए अपनी। फिर उसके बाद एम सी क्यू लगाइए आप, पी वाई क्यू लगा लीजिए, पी पी वाई क्यू से आपको समझ में आएगा कि नीट में आपको कैसे क्वेश्चन हैंडल करने होंगे, ठीक है। और और एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो आप लगा सकते हो वो लगाइए, ठीक है। तो ये फिजिक्स फिजिक्स में हो गया। अब एक बात अब आती है जो मेन चीज़ होता है, मेन कोर होता है, जो मेन तीस हज़ार बच्चे जो करते हैं या चालीस हज़ार बच्चे करते हैं, वो होता है टेस्ट सीरीज और उसके एनालिसिस, ठीक है। टेस्ट सीरीज लगाना, टेस्ट सीरीज हमें क्या बताता है कि हमारी लूप होल्स को क्या क्या है, ठीक है। अगर आपको पता चल जाएगा आपका लूप होल लूप होल क्या है तो आप उस पर काम करोगे। जनरली बच्चे क्या करते हैं, पूरी फिजिक्स पे काम करते हैं, पर आपको वो नहीं करना होता कि आप भाई पहले सीख चुके हो, पहले पढ़ चुके हो। मैंने मैंने क्या गलती की थी कि मैं पूरी फिजिक्स को, मैं जब कोई चैप्टर पढ़ रहा हूँ तो मैं पूरी फिजिक्स पढ़ता था, है ना। जब मैंने फर्स्ट ड्रॉप में टेस्ट सीरीज नहीं ली थी, मतलब एक आध दो एक टेस्ट सीरीज थी मेरे पास, है ना, पर उसको मैं ढंग से कर नहीं था, ढंग से नहीं करता था तो क्या हुआ, तो मेरे लूप होल्स नहीं मालूम पड़ा मेरे को, ठीक है, लूप होल्स नहीं मालूम पड़ा, मेरी कमजोरी नहीं मालूम पड़ी, तो उसकी वजह से मेरे ना, जो नंबर हैं वो सिलेक्शन लायक नहीं रहे। फाइव नाइन्टी नंबर थे मेरे, तो सिलेक्शन लायक नहीं रहे। इस साल मैंने क्या किया, मैंने टेस्ट सीरीज ज्वाइन करी, मोमेंटम की भी टेस्ट सीरीज मैंने ज्वाइन करी, टेस्ट सीरीज इफेक्टिव है मोमेंटम की, और इसने भी काफ़ी सपोर्ट किया। तो एक होता है कि आप टेस्ट सीरीज लगाइए, जो जनरली फिफ्टी परसेंट बच्चे लगाते भी हैं, टेस्ट सीरीज लगाते हैं, पर उनमें से फिफ्टी परसेंट बच्चों में से भी आ, दो से तीन परसेंट बच्चों का सिलेक्शन होता है, है ना। तो वो क्या है, वो टेस्ट सीरीज़ के एनालिसिस करते हैं। ये जो होता है सेकंड स्टेप, जो होता है इंपॉर्टेंट स्टेप, क्योंकि टेस्ट सीरीज लगाने का जो मेन मकसद था वो यही था कि आपको एनालिसिस करनी है, आपके लूप होल जो है उन पर काम करना है। वो टेस्ट सीरीज़ का मेन जो मतलब टेस्ट सीरीज होती है वो उसका मेन एम यही होता है। ये नहीं होता कि आप कितना सीख लिए, आपको कितना सीखना और है ये टेस्ट सीरीज बताती है, ठीक है, और क्या सीखना है आपको उस पर काम करना है। तो आपके जो लूप होल है उस पर काम करना है, तो उसके लिए आप एनालिसिस करिए। मेरी, मैं, मेरे पास एक रजिस्टर है, मैं खुद का रजिस्टर बनाया। आ, ये भैया आइडिया मेरे को अंशु सर ने दिया कि आ, जो तेरी गलतियाँ हैं हर एक टेस्ट के बाद उसको उसमें रजिस्टर में लिख, उसको बार बार रिवाइज कर, ठीक है, तो उससे तेरे मार्क्स बूस्ट होंगे। तो मेरे मार्क्स बूस्ट हुए भी। जब जब मैंने स्टार्ट किया था, जब आ, जब मैंने सेकंड ड्रॉप स्टार्ट किया था, तो मेरे जनरली जो टेस्ट सीरीज में आते थे वो साढ़े तीन सौ नंबर, चार सौ नंबर आते थे तब से। और जब मैंने फिर ये अपना ढंग से टेस्ट सीरीज लगाई और उसके एनालिसिस की, तो मेरे मार्क्स बूस्टअप हुए, ठीक है ना। तो आज मेरे छः सौ सोलह मार्क्स हैं। तो ये मेरा पूरा क्रेडिट जाता है कि मैंने टेस्ट सीरीज लगाई, उसको एनालिसिस की, वो मेन पार्ट है टेस्ट सीरीज लगाने का, ठीक है ना। तो आपको ये मेन फोकस रखना है एनालिसिस के ऊपर, टेस्ट सीरीज, टेस्ट सीरीज के नंबर पे फोकस नहीं रखना आपको। अगर टेस्ट सीरीज के नंबर पे फोकस रहोगे तो डिमोटिवेशन और एक्साइटमेंट ये होती हैं, पर अगर आपके एनालिसिस पे फोकस रहोगे तो हमेशा आप, आपका जो ग्राफ होगा वो ऊपर ही जाएगा, ठीक है ना। तो अब चलते हैं और उसके अब अब मैं बताता हूँ आपको फिजिक्स के फॉर्मूले कैसे रिवाइज करते हैं। मेरे आ, जो मेरे फिजिक्स की स्टेप फॉर्मूला रिवाइज करने की स्ट्रेटजी थी, मैंने क्या किया था, मैंने आ, अपनी प्रिपरेशन के स्टार्टिंग जो डेज थे उनमें मैंने हर फॉर्मूले के चार्ट बना लिए थे। जैसे मैंने मैग्नेटिक्स का अलग चार्ट बना लिया था, ऑप्टिक्स का अलग चार्ट बना लिया था, और मैंने अपने जो स्टडी रूम था उसमें सब तरफ लगा रखे थे। मैंने मतलब मेरी जो लाइफ थी वो इन इन चार्ट्स के बीच में निकलती थी। तो मेरे को कभी लगा ही नहीं कि मेरे को फिजिक्स के फॉर्मूले रिवाइज करने होते हैं, या मेरे को फिजिकल केमिस्ट्री के फॉर्मूले रिवाइज करने होते हैं। जब ये मतलब ये मेरे को फिफ्टी परसेंट मेरा जो बर्डन है वो तो कम ही हो गया, क्योंकि रात मैं हर रोज़ जब मैं बैठा हूँ अपने रूम में तो मैं फॉर्मूले देख रहा हूँ, तो एक सबकॉन्शियस लेवल पर पहुँच गया, यार फॉर्मूला ये मैग्नेटिक मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है ना, ये रेंज का फॉर्मूला क्या होता है, फोकल फोकल लेंथ का फॉर्मूला क्या होता है, ये अब याद करने की जरूरत नहीं पड़ती उनको। तो आप यही करिए, मेरी आ, मेरी ये राय रहेगी कि आप अपने जो स्टडी टेबल है वहाँ पे आप वो अपने जो पोस्टर लगाइए, ठीक है, आ, एक अच्छा भी मज़ा भी आएगा, है ना। और मैंने अपने काफ़ी जो इनऑर्गेनिक की रिएक्शन थी और ऑर्गेनिक की रिएक्शन थी उनका भी चार्ट बना लिए थे सबके, तो मैंने वो भी लगा रखे थे, तो मेरे को कभी अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ी। और मेरी लाइफ जो है वो एक मतलब मेरी लाइफ ही बन गई नीट, ठीक है, और मेरे साथ कुछ था ही नहीं। मेरा मतलब जो प्रिपरेशन मेरी लाइफ बन गई, जो प्रिपरेशन थी मेरी लाइफ बन चुकी थी। अब वो मेरे को कुछ दिखता ही नहीं था भाई, जहाँ देखो आपको डिस्ट्रैक्शन तब होते हैं जब आप दूसरी चीज़ देखते हैं, ठीक है, सोशल मीडिया पे जाते हैं या कहीं और जाते हैं। मेरा मेन फोकस मेरे कमरे में, मतलब मैं जो स्टडी रूम है उसमें रहता था और मेरे स्टडी रूम में मेरे पोस्टर्स होते थे जिनमें फॉर्मूला रिवाइज करने होते, तो एक मेरा एनवायरनमेंट बनता था कि मेरे को पढ़ना है, है ना। तो आप भी अपने एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट बनाइए घर पे, जिससे आपको लगे यार पढ़ना है, पोस्टर्स लगाइए और, और एक मोटिवेट रखिए रहिए पूरे साल। और क्योंकि नीट जो है वो तीन चार महीने की जर्नी नहीं है, ये पूरी साल की जर्नी है, तो मोटिवेशन डीमोटिवेशन आएंगे। ये लाइफ के प्रोसेस है कि आपको अगर स्लोप नेगेटिव है तो एक दिन पॉजिटिव होगा, ठीक है ना। तो डीमोटिवेशन और मोटिवेशन आते रहेंगे, उससे नहीं करना है, उसको कॉन्कर करना है, लाइफ है, तो आपको आगे बढ़ोगे। तो ये ये मेरी स्ट्रेटजी रही थी और मोमेंटम ने काफ़ी रोल अदा किया मेरी इस जर्नी में। तो thank you to momentum जिसने अनकंडीशनल सपोर्ट किया हमको, आ, तो इसके लिए। और लास्ट में एक बात करना चाहूँगा, खुद की लाइन है मेरी कि शाखाएँ वही झुकती हैं जिन पर फल होता है और समस्याएं भी वही आती हैं जहाँ उनका हल होता है। कि शाखाएं वही झुकती हैं जिन पर फल होता है और समस्याएं भी वही आती हैं जहाँ उनका हल होता है। और अगर आज ज़िंदगी में मुसीबतें हैं तो खुश हो जाओ, अगर आज ज़िंदगी में समस्याएं हैं तो खुश हो जाओ, खुश हो जाओ, क्योंकि खुदा मुसीबत भी उन्हीं को देता है जिनमें बल होता है। अगर आप अगर अभी प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तो इस आप समझो आप उस कैपेबल हो कि भगवान आपको वो प्रॉब्लम दे रहा है, ठीक है ना। ये थोड़ी सिलेबस से अलग बात हो गई, पर ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। पर मोटिवेट रहिए और अपनी नीट आपका क्रैक हो जाएगा। टेंशन मत लीजिए, एंजॉय कीजिए, नीट को लाइफ बना लीजिए, तो नीट आपको लाइफ बना लेगी। Thank you. और और अभी आपको जानना हो कि कैसे मेरी प्रिपरेशन रही, क्या मेरी स्ट्रेटजी रही और डीप में, तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को फॉलो कर सकते हो। NEET aspirant two point O ये मेरा यूट्यूब चैनल है और इस पर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी इसकी, उस पर जाके आप चैनल को विजिट कर सकते हो। और आप और स्टडी जो है मेरी, क्या मेरी स्टडी और रही वो इस चैनल के ऊपर मैं बताऊंगा। और जो मेरे नोट्स हैं, खुद के बनाए हुए नोट्स हैं, वो मेरे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएंगे, उसका भी नाम है NEET aspirant two point O, ठीक है। आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो। और आप मेरे जो हैंड रिटन नोट्स हैं वो यहाँ पे मैं अपलोड करूँगा, तो वहाँ पे जाके आप भी आप ज्वाइन कर सकते हो। तो ये जो मेरा यूट्यूब चैनल है उसको जाके सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, जिससे जब मैं अपनी जब नई वीडियो डालूंगा तो आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे। Thank you.